नमस्कार सबीकों मैं प्रशान जर्मा भारती शर्किल में आपका हारदेख स्वागत करता हूं हार देख अविनन्नल करता हूं दोस्तों हम प्रते का प्रक्रण पड़ रहे थे जिसमें हमने कृतन्त और तद्दित प्रते को पढ़ लिया था आज हमारा जो एक प्रते और रह जानकारी करेंगे इस्त्री प्रतेयर का अध्यान करेंगे ठीक है दोस्तों देखते हैं देखिए इस्त्री प्रतेयर इस्त्री प्रतेयर इस्त्री प्रतेयर क्या होता है सबसे पर इसकी जानकारी करेंगे इस्त्री प्रत्य जो है पुलिंग शब्दों में जिन प्रत्यों को लगाकर हम इस्त्री बाचक शब्द बनाई जाते हैं उन्हें इस्त्री प्रत्य कहते हैं जो भी पुलिंग शब्द जो है उन्हें जिन प्रत्यों को लगाकर हम इस्त्री बाचक बनाते हैं उन्हें हम क्या बनाए जाते हैं उन्हें हम स्तुरी प्रते कहते हैं इसमें कौन-कौन से है पहरा कौनसा है टा डा चा ठीक है आ में हम कौनसा देखेंगे टा डा और चा ढूसरा कुंसा है इडीब डीश दीब ठीक है तो सबसे पहले हम कुंसा देखेंगे दोस्तों आप इनकेश में हम टाप डाप और चाप तीनों कुन देखेंगे ठीक है देखिए क्या किराएं अकारांत पुलिंग शब्दों से से इस्तिरिंग शब्द बनाने के लिए टाप तीन लगाया जाता है तरहिए जो सब्दों से इस्तिरिंग शब्द जो है बनाने के लिए ताप या आप तेनका प्रयोग करेंगे ठीक है जैसे उल्हारणी के लिए पंदेख लेते एक बाद के अश्व धनता या आकर दीजी तो इसका क्या बनी क्या है अश्वा तरह कौन सा सब्द है इस तिलें सब्द पर अश्व कौन सा है पुलिंग है ठीक है एक अश्व नि गोड़ा अश्व नि गोड़ियों कहा ठीक है शुतह धन्ता शुतह धन्ता प्या आप तो सुता हों एं चीक है ना नोस्तों यानकि हम प्रेंग शब्दों से ताप जोड़ करके इस्टिरंग शब्दों को हम बना रहे हैं सरल धन्ता तो सरणा चीक है प्रत्रम धन्ता तो प्रत्रमा यानिकि हमने क्या कर रहे हम इस्तिलिंग बना करके हम इस्तिरी प्रते का जानधारी कर रहे हैं आगे देखते हैं दोस्तों देखिए अगला लिए यदि पुलिंग शब्द यदि पुलिंग शब्द के अंत में अक हो तो आप्रते लगाने पर एक फोजाता है आप ट्रते हो जाएगा जैसे कि बालका अधन आप तो इसका क्या हो जाएगा आप इसका क्या हो जाएगा जाएगा इक हो जाएगा ठीक है ना मस discs uh up मुशें की खेख दो इसके ज़ी ग्रादय को सद्सक्राइप गाय कह स्द्सका लगल नाय कह धन ऑफ तो न्हीं को सद्सक्राइप है प्रतेक लगा के NICK और क्या करें वांपर महां प्रतिय को लगा के हैं कि आपको स्ब्द कारouse क्षिका और गायका धना गेखा कर दिया जोड़कर के साधिका कर दिया ऑशिख्षक का रोब उसक्राइब कर दिया क्षिछक कर दिया और बालग धना कर दिया ऑर ठीक हो इम्ने को से देख लिए ताप वाले जो है वुन को लेख लिया इसके बाद में हम कौन से देखेंगे यह आ वाले जो ते वह हमने देखेंगे देखेंगे दीप डीश डीव जैसे रिकारांत एवं नूकारांत पुलेंग शब्दों को इस्तिरेंग शब्दों में बदलने के लिए इप्रते रगाए जाता है कौन कोन से रिकारांत नूकारांत पुलेंग शब्दों को क्या करेंगे इस्तिरेंग शब्दों में बदलने के लिए क्या करेंगे हम इप्रते का प्रते का प्रयोग करेंगे या प्रते को हम लगाएंगे ठीक है दोस्तों उधार्व देख लिए इसके क्या कहे रहा है कर्त दन तो क्या बढ़िए इसका कर्त्री ठीक है आगे देखिए दोस्तों देखें दात्र धनी तो क्या बढ़िए दात्री हो जाएगे ठीक है धात्र धनी तो धात्री ठीक है और तपश्षिन धनी तो तपश्षिनी यह सारे हुंन्त किया है वो खुलें चाब्ड अभिसमें हम जोड़ देंगे इसको जोड़ने के लिए क्या कर रहे तो इसका क्या बढ़ए और इसको क्या क्या सब्सक्रावाइक गया धात्र जिए से ठीक है तो उसके वाद डेखते हैं उसमें का ज़रा देखिए कि आपका आरांत खुलिंग शब्दों तथा कती पेजाती वाचक शब्दों में भीई प्रते लगाकर इश्तिरिंग शब्दों बनाएगा यहां अकारांत पुलिंग शब्द जो है उसमें कभी-कभी जाती वाचक सब्दों में भी क्या करेंगे हम इप्रते लगा करके हम क्या करेंगे उनको इस्टिलिंग बना दिए जैसे देखिए नदव प्लस ए नदव शब्द में इप्रते लोड़ दिया तो क्या वनगे दोस्तों यहां नदी वनगे ठीक है देव धन ए तो देवी वनगे ठीक है भयंकर धन ए तो भयंकरी हो गया उसके बाद गोप धनेगी तो गोपी हो गया महश धनेगी तो महशी हो गया शुकर धनेगी तो शुकरी हो गया ब्राम्मा धनेगी तो ब्राम्मनी हो गया उम्रग धनेगी तो अम्रागी हो गया यह जितने वी शब्द है वो शब्दिंग है और इसमें हम इप्रते लगा कर तरलों के इनको च्रून च्टिद्ध हिए इस तिन के वे इसी बना रहे हैं नद में जोड़ दिया तो डेस्ट बन गया तो तो ट्रड़ नदि उससतों उसके बाद देव में जोड़ दिया कर दिया का कि वुल में न Squee बन गया चीच है महिस में अब्रत को लगा दिया शूकर में पर्कवलाँ यह सूकर बरिया और ब्रहामने महिच्छ में परितकु लगा दिया तो ब्रहामनी बन गया दोस्तों हमारा हो रहा है कि जो देखो आगे क्या हो रहा है कि दिखु समास का अंतिम शब्द जदी अकारांत है तो यह प्रतेश में लगता है जैसे इसका क्या होगे दोस्तों ट्रलोगी ओग्या पंचबट द gustaría पंच rhymeणी हो जाएगा ठीक हि這邊 आगे इस सर्ट प्रत्यांत शब्दों को इस्तिर्म में बदलने Children के लिए इए उनको किए कंदना है इस्तिलिम में बदरने के लिए हम क्या करेंगे प्रते लगता है देखिए जासे गच्छत धन्य गच्छत धन्य तो गच्छत में लग जाएगा गच्छत धन्य तो इसमें क्या हो गया बदर्णती हो जाएगा दर्शयत धन्य तो इसमें क्या हो गया दर्शयंती हो जाएगा ठीक है इसके बाद में यह को लिए हम क्या हो रहा है कि इसके अत्रिक्त भी इप्रते के योग से इस्तिरिम सब्दों बनाते हैं जैसे देखिए स्री मताहा धन्य श्री मताहा धन्य तो इसका क्या हो जोस्तों स्री मत्य हो जाएगा ठीक है इसके बाद आवाजी क्यों चलते हैं कि देखिए दोस्तों तो इसका क्या बनेगा गत्मती बन जाएगा गत्मती बन जाएगा इसके आगे देखिए जया अर्थ में भी क्या होगा पुले में शब्दों से दीशी आ या यह प्रतेलाब जाएगा जैसे इंद्रधनदीन्शक तो इंद्राणीन्धीस के वारम के इसमें क्या है कि जाया अर्थ में भी पुलिंग शब्दों से ड्रींग प्रते यी प्रते लगाए जाता है तो इसमें क्या हो जाता है इंद्रदीनस तो हिंद्रानी बंद्रदीन को लगा देंगे तो बढ़वानी और मतुल्डडीस तो मतुलानी और रुद्रदीस तो रुद्रानी हमारा बन जाएगा आगे देखिए दोस्तों कि कुछ शब्दों से स्टिलिंग शब्द बनाने के लिए आ Lehr और ी दोनों प्रते और लगाए जाते है और आच्यार्य आच्यार्या जो स्वयम पढ़ाती है वो कौने आच्यार्याणी आच्यार्याणी कौने आच्यार्य की पत्री है ठीके उपाध्याय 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 इत्समें मतलब आजी लग जाएगा ओर यह भी दोनों को लगातर ग्रहम बना देंगें उपाध्याय में आज़ा तो पाध्याय थे इसमें आचांगे में यह आचारी में यह तो ईन्हया और आगे देखिये दोस्तों सुसक्त करन काुछ से फूर अगे si ppratatatat कि प्रते हैं ऊसमें थोड़ा सा देखलेते हैं हुं कैसे कुछ प्रते किया है यू वन शब्द से इस्तिलिंग बनाने के लिए ते प्रते लगाया जाता है ठीक ही का कह jest यूवन शब्द जो है उससे Whilstdhring वना लेकरिम क्या करेंगे ती प्रते को लगार जैसे देखिएंगे यूगण धनतीक तो इसका बनेगा दोस्तों यूवती इसका क्या हुआ यूवती रहार जोस्तों क्या उससे इसली प्रतिक जो है उसके बारे में हमने पढ़ दिया है दोस्तों हमारा तो प्रते का प्रकरण जो था वह आज यहीं पर समाफ्त होता है अगली कख्षाओं में हम कारकाभी प्रकरणों के बारे में अध्यन करेंगे आज के लिए इतना ही धन्यवाद दोस्तों